Hello everyone, welcome to Study IQ. और Study IQ के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे 11 July 2020 के Current Affairs और इन Current Affairs को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो ऐसे ही आप पढ़ते रहिए जैसे हम रेगुलर Current Affairs पढ़ते आ रहे हैं। और कल है संडे, तो संडे को रिवीजन करेंगे हमारा पूरा एक हफ्ते के जितने Current Affairs रहे हैं तो उसके हम बेस्ट फाइव जो है अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी एट्टी क्वेश्चंस बन जाएंगे जो बेस्ट होंगे, तो मैं उसको भी लेके आऊँगा कल सुबह नौ बजे, ठीक है। और वैसे ये क्लासेस जो daily current affair की क्लासेस होती हैं ये हमारी सुबह चार बजे ही होती है, लेकिन जो संडे के दिन होगी वो नाइन ए एम को होगी, ताकि हमारा प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो और बच्चे सारे जो है इसके साथ जुड़े, क्योंकि संडे का दिन है, थोड़ा सा लेट उठते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर काफ़ी एक्टिव रहता हूं और इस वीडियो का लिंक और जितनी भी चीज़ें हैं टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर Dr Vipan Goyal के नाम से शेयर कर दी जाती हैं। ये है Dr Vipan Goyal का link, Dr Vipan Goyal Telegram का ग्रुप है। और ये है जी, आप Study IQ app के ऊपर मेरे दो कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। Study IQ app आपको डाउनलोड करनी है। जैसे ही आपने Study IQ app download करी, होम पेज नज़र आएगा। होम पेज के बाद आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे तो GS course by Dr Vipan Goyal नजर आएगा। एक्चुअली क्या होता है कि कई बार दूसरे नंबर पे, कई बार तीसरे नंबर पे होता है। अगर तीसरे नंबर पे होता है थोड़ा सा लेफ्ट स्क्रॉल करना आपको पड़ेगा और इसी के नीचे ही जस्ट लॉन्च का एक बटन होगा, तो जस्ट लॉन्च में आप जाएंगे तो उसको लेफ्ट स्क्रॉल करोगे तो आपको दस हज़ार एम सी क्यू का कोर्स परचेज कर सकते हैं और घर बैठे अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो देखिए जी, आज हमारे स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। So fifteenth fifteenth Indian fifteenth Indian European Union summit जो है आ, कब हुआ, कहाँ पे हुआ, मतलब कौन सी तारीख को हुआ, तो होगा जा पंद्रहवां भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। कौन सी तारीख को ये शुरू किया जाएगा? ये शुरू किया जाएगा जुलाई फिफ्टीन, जुलाई पंद्रह को ये स्टार्ट किया जाएगा। और इसकी मीटिंग के अंदर जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूरोपियन यूनियन काउंसिल के जो है आपके प्रेसिडेंट चार्ल्स माइकल और यूरोपियन कमीशन के प्रेसिडेंट उर्सू वो it's called Ursula von der Leyen जो है ये मिलेंगे, ये आपके सारे तीनों मिलेंगे। और कब मिलेंगे ये? पंद्रह तारीख को, जुलाई पंद्रह को तीनों मिलके जो है European Union summit, Indian summit को जो है करेंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? July fifteenth. Next, which state government launched a land use intelligence system? यानी कि किस राज्य सरकार ने भू उपयोग खुफिया प्रणाली शुरू करी है? ये शुरू करी है भुवनेश्वर ने। Bhubaneswar land use intelligence system, जिसे आप उड़ीसा स्टेट का आप कह सकते हैं कि उड़ीसा स्टेट ने इसको स्टार्ट किया है। अब उड़ीसा स्टेट ने स्टार्ट किया है, उड़ीसा स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? नवीन पटनायक है। तो अब नवीन पटनायक के अलावा जो हैं इनके गवर्नर कौन है? गणेशी लाल हैं और इनकी कैपिटल है भुवनेश्वर। और उड़ीसा के अंदर जो है बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे गाहिर माथा बीच है और उसके बाद जो है चिलिका लेक है जहाँ पे आपके ऑलिव रिडले टर्टल आते हैं, और जगन्नाथपुरी कोणार्क टेम्पल जो है आपका देखने को मिलता है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपको उड़ीसा स्टेट के अंदर देखने को मिलती हैं। Next, According to RBI which state has topped in the market borrowing in the fiscal 2020-21? यानी कि आरबीआई के अनुसार राजकोषीय 2020-21 में बाजार उधार में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? मतलब मार्केट में सबसे ज़्यादा उधार पैसे इस स्टेट ने लिए हैं और ये स्टेट कौन सी है? तमिलनाडु। तमिलनाडु ने जो है इस साल जो है सबसे ज़्यादा पैसा लिया है। और आरबीआई की अगर मैं बात करता हूँ तो आरबीआई के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई में। और गवर्नर कौन है इनके? शक्तिकांत दास हैं। और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं हमारे आरबीआई के, और चार में नाम क्या हैं? विभू प्रसाद कननगो, महेश कुमार जैन, माइकल देव देवब्रता पात्रा एंड एक अभी ये अभी भी अपॉइंट होने को रहता है। तो चार लोग हैं टोटल, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये उप गवर्नर, राज्यपाल और मुख्यालय और डेट्स इट, ये आपके तमिलनाडु ने सबसे ज़्यादा पैसा लिया है। In whose chairmanship uh, Insurance Regulatory and Development Authority of India IRDAI has formed a committee to look into the pandemic like health emergencies. किसकी अध्यक्षता में भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण ने स्वास्थ्य आपात जैसी महामारी को देखने के लिए एक समिति बनाई है? तो इस समिति का नाम भी आपको बताना है और ये समिति जो है किसके अंडर रहेगी, चेयरमैनशिप रहेगी सुरेश माथुर जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं आपके ईडीआई के, सुरेश माथुर के अंडर रहेगी। Suresh Mathur executive director of EDI जो आपके हेल्थ इमरजेंसीज के लिए काम करेंगे, देखेंगे। और ईडीआई यानी कि insurance regulatory development authority of India के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? हैदराबाद तेलंगाना के अंदर हैं। और चेयरमैन कौन है? That is Subhash Chandra Subhash Chandra Kuntiya, ठीक है, खुंटिया। तो ये जो है आपको नाम पता होने चाहिए, ये फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। और आई ईडीआई जो है इंश्योरेंस लेकर, लेकिन इंश्योरेंस वाली चीज़ों को जो है रेगुलेट करती है मार्केट में। Next, Which veteran Bollywood actor, comedian passed away recently who was recognized as for uh, for his role as Surma Bhopali in the film Sholay? Film Sholay के अंदर जिन्होंने सुरमा भोपाली का रोल प्ले किया था, इनका हाल ही में देहांत हो गया है। और इनका जो नाम है वो क्या है? इनका नाम है जगदीप। इनका नाम क्या है? जगदीप। और इनके जो आखिरी सांस ली इन्होंने बांद्रा के अपने रेजिडेंस मुंबई के अंदर ही इन्होंने आखिरी सांस ली। तो ये हैं Jagdeep actor. Swiggy in partnership with which bank has launched its own digital wallet Swiggy Money? Swiggy Money ने जो है किस बैंक के साथ जो है पार्टनरशिप करी है? तो ये पार्टनरशिप करी है इन्होंने आईसीआईसीआई बैंक के साथ, आईसीआईसीआई बैंक के साथ। तो सी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अब अगर मैं बात करता हूँ तो आईसीआईसीआई बैंक के लिए अगर बात करी जाए तो आईसीआईसीआई बैंक के जो सीईओ हैं उनका नाम क्या है? संदीप बख्शी। संदीप बख्शी इनके जो है सीईओ का नाम है। और आईसीआईसीआई बैंक के जो दो हेडक्वार्टर हैं ये आपको पता होना चाहिए, एक वडोदरा में और एक जो है आपके that is in the Maharashtra में इनके uh, जो है काम होता है, ठीक है। और main headquarter is in the Mumbai, main headquarter is in the Mumbai.
Main headquarter is in the Mumbai, ठीक है। और उसके बाद जो है स्विगी की अगर मैं बात करता हूँ तो स्विगी जो है ये बेंगलोर के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं, headquarter is in the Bangalore. और इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम क्या है, नंदन रेड्डी, नंदन रेड्डी हैं। और that is Rahul Jamini, ये इनके जो है स्विगी के फाउंडर में आते हैं, ठीक है। और सीईओ का नाम क्या है, श्री हर्षा मजेस्टी, श्री हर्षा मजेस्टी जो है इनका नाम है स्विगी के सीईओ का, श्री हर्षा मजेस्टी, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिए तो आपको क्लियर हो जाना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक के लिए भी और स्विगी के लिए भी। Which colour dustbin has been introduced by Indore Municipal Corporation for corona infected material? Corona के लिए जितने भी जो इन्फेक्टेड मटेरियल है उसके लिए कौन से डस्टबिन का प्रयोग करने लगे हैं? ये येलो चीज़ों का इस्तेमाल करने लगे हैं, पीले पीले डस्टबिन का इस्तेमाल करेंगे। और इंदौर जो है हमारी सबसे ज़्यादा सफाई वाली क्लीनेस्ट सिटी है वर्ल्ड की, इंडिया की क्लीनेस्ट सिटी, सबसे सुंदर सबसे साफ शहर जो ये है। और एक चीज़ आपको बता दूँ तो जो येलो डस्टबिन होता है इसके अंदर जितने भी बायोमेडिकल वेस्ट होते हैं, जैसे सिरेंज हो गया और एनाटॉमिकल वेस्ट हो गया, एक्सपायर्ड टैबलेट्स हो गए, तो ये सारे के सारे इसमें डाल दी जाती हैं। तो ये येलो चीज़ पीले डब्बे यूज़ करेंगे कोरोना वायरस के जो पेशेंट्स होंगे उनका सामान जो भी होगा इसके अंदर डाला जाएगा। Which state government has announced a monthly stipend of 3000 rupees to junior lawyers for the two years to overcome financial difficulties? किस राज्य सरकार ने वित्तीय कठिनाइयों को दूर करने के लिए दो साल के लिए जूनियर वकीलों को तीन हज़ार रुपये के मासिक वेतन की घोषणा करी है? तो ये कौन सी स्टेट है जी? ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार ने ऐसा करके दिखाया है कि तीन हज़ार रुपये ये देंगे। आ, किसको देंगे? जूनियर लॉयर्स को देंगे। और तमिलनाडु की अगर मैं बात करूँ तो कैपिटल का नाम क्या है? चेन्नई है। और इनके जो गवर्नर हैं इनका वो नाम है बनवारी लाल पुरोहित, बनवारी लाल पुरोहित, ठीक है। और चीफ मिनिस्टर की अगर हम बात करते हैं, सीएम की अगर हम बात करते हैं तो that is इडापड्डी, ठीक है, इडापड्डी। ये मैं हमेशा ऐसे याद करता हूँ, पूरा नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है, इडापड्डी आप याद रखिए, that's it. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Tamil Nadu. Which state has launched a skill connect forum, a portal that connect job seekers with employers on a common platform? किस राज्य सरकार ने स्किल स्किल कनेक्ट फॉरम जो है नाम का एक नया पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये पोर्टल लॉन्च किया है किसने? कर्नाटक सरकार ने। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, कर्नाटक सरकार ने। और स्किल कनेक्ट फॉरम जो है ये आ, हमेशा जो बात करता है एम्प्लॉयर्स को और एम्प्लॉयज़ को कॉमन प्लेटफॉर्म डालने के लिए, और दैट्स इट. एंड कर्नाटक जो है, कर्नाटक के जो हेडक्वार्टर है that is in the Bengaluru, और बेंगलुरु किसके हेडक्वार्टर हैं? इसरो के, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के। और कर्नाटक की अगर मैं बात करता हूँ तो इनके सीएम कौन है? That is B S Yediyurappa, B S Yediyurappa जो है इनके सीएम है। और सीएन जो दैट्स इट, बस इतना याद करो क्योंकि और डिप्टी डिप्टी सीएम का जो है नाम इतना नहीं पूछा जाता। सीएन अश्व अश्वात नारायण समथिंग ऐसा नाम है, तो वो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। बी एस येदियुरप्पा आप याद कीजिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option.
Gudni Johansson has been re elected as a president of which country? Gudni Johansson जो हैं वो उनको दोबारा से राष्ट्रपति चुना गया है, वो कौन से देश के जो है राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो वो किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? आइसलैंड के। आइसलैंड के द्वारा से राष्ट्रपति चुने गए हैं और आइसलैंड राइट आंसर बन जाएगा। और डेट्स इट। और आइसलैंड की अगर कैपिटल पूछा आपसे पूछा जाएगा तो इट्स कॉल्ड रेकजैविक। रेकजैविक जो है इनकी कैपिटल है, तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Gujarat solar power policy 2015 has been extended till 2015 की जो गुजरात पा-, सोलर पावर पॉलिसी है वो कब तक एक्सटेंड कर दी गई है? वो एक्सटेंड कर दी गई है दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक ये एक्सटेंड कर दी गई है, दिसंबर थर्टी फर्स्ट 2020 तक ये एक्सटेंड कर दी गई है। और सोलर के लिए आपको याद रखना है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? गुरुग्राम के अंदर हैं, गुरुग्राम के अंदर। Next, the Central Board of Direct Taxes has signed a memorandum of understanding with which organization for data exchange between the two organization? Central Board of Direct Taxes जो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड है उसने किसके साथ जो है डेटा चेंज करने के लिए जो है एक, अ, एमओयू साइन किया है? तो वो साइन किया है सेबी के साथ। किसके साथ? सेबी के साथ, that is security and exchange board of India के साथ जो है इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया और सारी इन्फॉर्मेशन एक दूसरे देशों एक दूसरे को ये प्रोवाइड करेंगे। और सेबी के जो अगर बात करूं तो सेबी के हेडक्वार्टर कहाँ पे? मुंबई में। अजय त्यागी जो हैं इनके चेयरपर्सन हैं। और central board of direct taxes की अगर बात करी जाए तो इनके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। और चेयरपर्सन हैं प्रमोद चंद्र मोदी, प्रमोद चंद्र मोदी। और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर का क्या नाम है? निर्मला सीतारमन जी, निर्मला सीतारमन। तो आंसर इसमें आपको क्लियर होगा होगा। Next, which state launched a week long campaign Pure for Sure to ensure the purity of the milk and dairy products? यानी कि प्योर फॉर श्योर जो है ये एक कैंपेन चलाई गई है, दूध और दूध से बनी जितनी भी चीज़ें हैं उसको साफ मतलब सही है, एक तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, प्योर है, शुद्ध है। तो ये कौन सी स्टेट ने यूज़ करी है? ये स्टार्ट करी है राजस्थान ने। तो राजस्थान स्टार्ट, राजस्थान ने स्टार्ट करी है। रघु शर्मा जो उनके हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने ये स्टार्ट किया है ताकि प्रॉपर तरीके से आप चीज़ों को यूज़ कर सके और उनको बताया जा सके कि हम जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं या दे रहे हैं वो बिल्कुल भी बिल्कुल जो है आपकी साफ़ हैं, बिल्कुल साफ़ हैं वो चीज़ें, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स जो हैं वो बिल्कुल साफ़ हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? राजस्थान। ठीक है, अब आपको पता होना चाहिए कि जो एफ एस एस ए आई है, फूड के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन है हमारी एफ एस एस ए आई, तो इसके चेयरपर्सन कौन है? रीता तियोतिया, सी ई ओ है अर-, अरुण सिंघल, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है राजीव कुमार जैन, हेडक्वार्टर हैं न्यू दिल्ली के अंदर। एफ एस एस ए आई के भी हेडक्वार्टर्स वगैरह पूछे जा सकते हैं, तो जगह भी पूछी जा सकती है, चेयरपर्सन, सी ई ओ वगैरह पूछे जा सकते हैं।
Which state union territory construction in, uh, construction industry development council has initiated a skill development program? कौन से राज्य ने और केंद्र शासित प्रदेश ने निर्माण उद्योग विकास परिषद कौशल विकास कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये स्टार्ट किसने किया है? ये स्टार्ट किया है अंडमान निकोबार आइलैंड ने, हमारी यूनियन टेरिटरी ने। और ये इस्टेब्लिश किसने किया था? Construction industry development council NITI Aayog ने इस्टेब्लिश किया था ताकि प्रॉपर तरीके से marginalise section of the society को स्किल प्रोवाइड करके काम प्रोवाइड किया जा सके। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। नीति आयोग की बात करें, national institution for transforming India 2015 में बना था। सीईओ इनके अमिताभ कांत हैं और प्राइम मिनिस्टर इसके हमेशा चेयरपर्सन रहते हैं। नेक्स्ट चलिए जी, which state has has prepared a special action plan to contain the super spread of COVID nineteen in the coastal region? किस राज्य ने तटीय क्षेत्रों में कोविड के सुपर प्रसार को शामिल करने के लिए एक विकास एक विशेष का एक विशेष कार्य योजना तैयार करी है? तो ये कौन सी स्टेट है? ये है केरल स्टेट। तो केरल ने ये योजना स्टार्ट करी है और तिरुवनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट के अंदर सुपर स्प्रेड को बचाने के लिए, ताकि आपका कोविड नाइन्टीन से हम बच सकें। और एक पुंथुरा रीजन है जो केरला के अंदर है, जो जहाँ पे सुपर स्प्रेड कंफर्म हो चुका है। ये एक स्पेशल क्लस्टर है जिसको ट्रीट किया जाएगा, एक टारगेट किया जाएगा। तो answer is Kerala state. Kerala state is the correct answer. Next question, as per the IMF, India stand at which position in the world in terms of the foreign exchange reserve? यानी कि इंडिया का जो रैंक है वो फॉरेन एक्सचेंज में कितना है? तो इंडिया का रैंक है हमारा पांचवा, पांचवा स्थान हमारा इंडिया का पड़ा है, पांचवा स्थान आपका इंडिया का पड़ा है as a foreign exchange reserve में। अगर मैं आईएमएफ की बात करता हूं तो आईएमएफ जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन के अंदर, डीसी के अंदर हैं और इसमें 189 कंट्रीज़ के मेंबर नेशन हैं। क्रिस्टली क्रिस्टलिनिया क्रिस्टलिनिया जॉर्जिवा जो है इनके, जॉर्जिवा, ठीक है, वो इनके क्या हैं? मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। गीता गोपीनाथ जो हैं वो चीफ इकोनॉमिक्स्ट हैं। गीता गोपीनाथ जो हैं वो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं कहाँ पे? आईएमएफ में, ठीक है। और आईएमएफ हमेशा शॉर्ट टर्म के लिए लोन प्रोवाइड करता है जो भी balance of payment crisis countries होती हैं। और आईएमएफ एक रिपोर्ट तैयार करता है world economic outlook. World economic outlook की रिपोर्ट कौन तैयार करता है? आईएमएफ तैयार करता है, ठीक है। तो आंसर इसमें fifth is the correct answer. Uttar Pradesh government has launched a piped water project Har Ghar Jal for which region? यानी कि उत्तर प्रदेश ने हर घर जल जो है एक पाइप जल परियोजना स्टार्ट करी है, वो कौन से एरिया में स्टार्ट करी गई है? वो स्टार्ट करी गई है बुंदेलखंड में। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. और ये 2019 में ये वैसे भी स्कीम स्टार्ट करी गई थी, जो इसका उद्देश्य क्या था? 2024 तक हर घर में पानी पहुंचाना। और ये अनाउंस किसने करी थी? निर्मला सीतारमन जी ने अपने बजट के अंदर ये अनाउंस करी थी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? बुंदेलखंड।
Union Minister for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Shri Giriraj Singh has launched which edition of Matsya Sampada? Matsya Sampada के लिए जो है कौन सा एडिशन जो है लॉन्च किया है गिरिराज सिंह ने, जो आपके यूनियन मिनिस्टर हैं फिशरी, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग के। तो ये पहला अधिवेशन जो है स्टार्ट किया गया है, पहला सेशन ये स्टार्ट किया गया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B option, B option. और इसमें क्या होगा? प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना में जिसमें आपका फिशरी मैनेजमेंट और किया जाएगा और प्रॉपर तरीके से वैल्यू चेन और इंफ्रास्ट्रक्चर मॉडर्नाइजेशन कंट्रोल किया जाएगा, क्वालिटी कंट्रोल की जाएगी। और फिश के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो कौन सा रेवोल्यूशन था हमारा? That is a blue revolution. Blue revolution is for the fish, ध्यान रखना। आंसर इसमें क्या बनेगा? फर्स्ट एडिशन था ये। Char Dham Yatra consist of Badrinath, Kedarnath, Gangotri and Gangotri के साथ है यमुनोत्री। यमुनोत्री ये है, ये चार जो है धाम है हमारे। गंगोत्री उत्तरकाशी जिसे आप कहते हैं यमुनोत्री उत्तरकाशी, केदार केदारनाथ रुद्रप्रयाग है और बद्रीनाथ चमोली है। तो ये सारे आपको पता होने चाहिए, चार हमारे तीर्थ स्थान हैं। World W F O day, world W F O day का मतलब क्या होता है? W F O is the unidentified जो है आपकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट जो हवा के अंदर, एयर के अंदर देखने को आपको मिलते हैं। ये दिन हम मनाते हैं हमेशा सेकेंड ऑफ जुलाई को, अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट्स सेकेंड जुलाई। ये इसका पाँच महीने के टिक कर दिया, इसका सेकेंड जुलाई आंसर बनेगा, तो ये बनेगा D option. D option is the correct answer. दो जुलाई को ये मनाया जाता है। Indian Army has banned how many apps recently? अभी इंडियन आर्मी ने कितनी ऐप्स जो है बैन करी हैं? 89 ऐप्स बैन करी हैं। और, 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 और जो है ओवरऑल इंडिया के अंदर जो है चाइनीज़ ऐप जो है 59 बंद कर दी गई हैं। और ये ऐप इसीलिए है ताकि आपका प्रॉपर तरीके से जो डेटा है इंडियन आर्मी का वो लीक ना हो पाए। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। तो 89 ऐप्स को बैन किया गया है। ये देखो जी 89 मोबाइल एप्लीकेशंस जैसे कि आपका फेसबुक, इंस्टाग्राम, पबजी, जूम, ये सारे जो हैं चीज़ें बेवकूफ़ चीज़ें। इंस्टाग्राम, फेसबुक को छोड़ के अगर आप उसको भी ढंग से यूज़ करते हो, ठीक है, बट अदरवाइज़ तो बाकी सारा का सारा टाइम वेस्ट है और पता ही होगा आप लोगों को। तो आंसर इसमें 89 मोबाइल ऐप्स होगा। What is the India's rank according to the Economist Intelligence Unit report on the cancer preparedness in the Asia Pacific progress towards universal cancer control? हमारे इंडिया का रैंक कितना है एशिया प्रशांत महासागर के अंदर जो कैंसर की तैयारी पर अर्थशास्त्री इंटेलिजेंस यूनिट ने रिपोर्ट तैयार करी है, तो इसमें इंडिया का रैंक कितना आया है और इंडिया का रैंक है इसमें एट्थ, एट्थ रैंक है इंडिया का। सो ये चीज़ ध्यान रखिए, आठवां रैंक है इंडिया का। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के अगर हेडक्वार्टर की बात करें जाए तो लंदन यूनाइटेड किंगडम है और सीईओ कौन है? रॉबिन ब्यू जो है इनके सीईओ हैं, किसके? इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के। तो ये आठवीं रिपोर्ट तैयार करी गई है, आठवीं report.
नेक्स्ट है रनीम एल वेलेली स्क्वैश प्लेयर जो है इन्होंने अभी रिटायरमेंट अनाउंस करी है। ये कौन सी कंट्री की प्लेयर हैं? ये पहली अरब प्लेयर हैं जो इन्होंने जो मतलब ये खेली थी और ये इथोपिया से हैं, सॉरी इजिप्ट से हैं, इजिप्ट इजिप्ट स्क्वैश प्लेयर हैं। तो ये पहली अरब वुमेन है। प्रेसिडेंट इजिप्ट के कौन है? That is Abdel Fattah al Sisi जो हैं इनके प्रेसिडेंट हैं। प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा मैदोली है। कैपिटल कैरो है और करेंसी इजिप्टियन पाउंड है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। तो इजिप्टियन प्लेयर है ये, इजिप्टियन स्क्वैश प्लेयर है Raneem El Welily. Which country is maintaining planning to build 5 to 8 nuclear reactors per year between 2020 and B 2020 से 2025? 5 से 8 न्यूक्लियर पावर रिएक्टर जो है हर साल बनाएंगे। तो ये कौन सा कौन सी जो कंट्री है ये जिसने बोला है, तो वो बोला है आपका चाइना ने। चाइना ने बोला है कि हम हर साल जो है 5 से 8 जो है आपके न्यूक्लियर रिएक्टर बनाएंगे 2020 से 2025 में। Defence minister has inaugurated 6 strategic bridges in which border state through video conferencing. देखिए इन्होंने जो है रक्षा मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किस सीमावर्ती राज्य में 6 राजनीतिक रणनीतिक पुलों का उद्घाटन किया है। रक्षा मंत्री कौन है हमारे? राजनाथ सिंह जी हैं। तो इन्होंने 6 जो हैं वो कहाँ पे किए हैं? जम्मू कश्मीर के अंदर किया है। और इन्होंने बॉर्डर और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के मदद से जो है 43 करोड़ रुपए खर्च करके ये प्रोजेक्ट बनाया है। अब बात ये है कि 43 करोड़ रुपए खर्च तो कर दिया, लेकिन 6 प्रोजेक्ट कौन से हैं? जैसे है Tarna 1 bridge, Tarna 2 bridge, Palwan bridge, घोड़ा वाला पुल, पहाड़ी वाला पुल और पन्याली पुल। तो ये 6 जो हैं आपके पुल हैं, 6 आपके ब्रिजेस हैं जिसमें ये काम किया गया है। 43 करोड़ रुपए खर्च करने के लिए बात करी गई है। अब यहाँ पे क्या है, border order border road organisation BRO, जो बॉर्डर एरियाज में हमेशा रोड्स बनाते हैं। डायरेक्टर जनरल कौन है इनके? Lieutenant general Harpal Singh, headquarter हैं न्यू दिल्ली के अंदर। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के director general lieutenant general Harpal Singh. Which bank has approved a 750 million dollar emergency fund of the India's MSME sector? MSME sector के लिए 750 मिलियन डॉलर का जो फंड दिया है वो किसने दिया है? वो दिया है वर्ल्ड बैंक ने। किसने? वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? जो है आपके वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। और एमएसएमईज को इसीलिए क्योंकि 45% जो है आपका इंडस्ट्रीज़ का आउटपुट वो एमएसएमईज देती है। और अगर मैं बात करूँ एम्प्लॉयमेंट की, तो जितनी एम्प्लॉयमेंट आपकी जाती है तो 50% एम्प्लॉयमेंट जो है एमएसएमईज देते हैं। और एमएसएमईज के जो जो आई मीन से मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जो है इनका नाम है एमएसएमईज के मिनिस्टर। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा।
Under Pradhan Mantri formalisation of micro food enterprises scheme, micro enterprises will get dash percentage subsidy on project cost with a ceiling of rupees ten lakh. प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों के औपचारिक रूप देने की योजना के तहत 10 लाख रुपए तक के लागत वाली वैध एवं वैध परियोजना के सूक्ष्म उद्यमों को कितने प्रतिशत की दर में सब्सिडी मिलेगी? तो ये मिलेगी 35% की जो है सब्सिडी मिलेगी, 35% की सब्सिडी मिलेगी। Answer is D option. Next, a very red coral kukri snake was spotted recently in which national park of the Uttar Pradesh? Red coral kukri snake जो है देखने को मिला है हमें दुधवा नेशनल पार्क के अंदर। Dudhwa national park is the correct answer. Answer is A option, Dudhwa national park. और एक चीज़ जो that's it, ये इतना याद करो, ठीक है, Dudhwa national park. Next, union human resource development ministry along with the AICTE and CSIR has launched a which hackathon to support the drug discovery process. AICTE और CSIR के साथ मिलकर केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने ड्रग डिस्कवरी प्रक्रिया का समर्थन करने के लिए किस हैकाथन का लॉन्च किया है? तो वो लॉन्च किया है ड्रग फाइंडिंग का लॉन्च किया है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, ड्रग फाइंडिंग का लॉन्च किया है। और अगर मैं बात करूं तो एचआरडी मिनिस्ट्री की, तो एचआरडी मिनिस्टर कौन है हमारे? रमेश कुमार, रमेश पोखरियाल निशांक। रमेश पोखरियाल निशांक इनके जो है आपके that is the union minister इसमें आते हैं। Upa Rokom Upa Rokamlova who passed away recently was a former chief former assembly speaker of which state? ये किस असेंबली के जो हैं ये स्पीकर थे, अध्यक्ष थे? तो वो हैं जी, इनका नाम है मिजोरम। मिजोरम स्टेट के थे। Mizoram is the correct answer. Mizoram, Mizoram की जो कैपिटल है वो है आइजवाल, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। और चीफ मिनिस्टर का जो नाम है मिजोरम के, that is Zoramthanga, Zoramthanga. और गवर्नर का नाम है P S Sreedharan Pillai, P S Sreedharan Pillai जो है इनका नाम है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A option. और नागालैंड के लिए अभी न्यूज़ थी कि नागालैंड का जो अफ्सपा वाला जो काम है, armed armed special power act जो है वो दिसंबर तक जो है चला दिया गया है, ठीक है। और मिजोरम के उपा रुकामा रुकाम लोवा जो स्पीकर थी इनकी डेथ हो चुकी है। तो आंसर इसमें A option is the correct answer, A option. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी जो है इस लेक्चर की पीडीएफ आपको Dr Vipan Goyal के पीडीएफ चैनल पे मिल जाएगी, जो टेलीग्राम का चैनल है हमारा। बाकी आप मुझे इन डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम के ऊपर काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। दो पेड कोर्सेज परचेज कर सकते हैं आप Study IQ ऐप के ऊपर। Study IQ ऐप डाउनलोड करेंगे, होम पेज नजर आएगा तो उसमें आप बेस्ट सेलिंग कोर्स में जाएंगे और इसके नीचे जस्ट लॉन्च का बटन होगा, तो उसमें भी आप थोड़ा सा लेफ्ट स्क्रॉल करोगे तो पहले में आपको दस जीएस कोर्स नज़र आ जाएगा बेस्ट सेलिंग में, और नीचे जो है जस्ट लॉन्च वाले में आपको नज़र आ जाएगा, आपको that is ten thousand M C Us का कोर्स नज़र आ जाएगा। और आप ऊपर वाली स्क्रीन को भी थोड़ा सा लेफ्ट स्क्रॉल करके आप परचेज़ कर सकते हैं अपने कोर्सेज़ को। सो, अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, नहीं लगा तो डिसलाइक करना, और डिसलाइक का रीज़न ज़रूर बताना। लेक्चर को शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। So thank you so much guys, all the very best, and हम सुबह मिलेंगे नौ बजे हमारी क्लासेस में। Good luck, take care.